हेलो दोस्तों हमारी ऐप Vishnu economics school के स्टोर में इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड 250 से अधिक कोर्स हैं। तो दोस्तों अगर आप यूजी में हो या पीजी में हो या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या आपके पास यूजीसी नेट है या आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो या किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो जहां पर इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट है, तो आपके लिए हमारे पास कोर्स है। तो दोस्तों हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Vishnu economics school. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे नया कल्याणवादी अर्थशास्त्र, जिसको कि हम क्षतिपूरक सिद्धांत भी कहते हैं। तो बच्चों इसके अंदर दो विचारधारा हैं, जिसमें से एक है हमारा क्षतिपूर्ति सिद्धांत में जो हिक्स और कालडोर के द्वारा दी गई है, दूसरी साइटोवस्की के द्वारा दी गई है, जिसको हम साइटोवस्की की दोहरी आप कह सकते हो कसौटी बोलते हैं। तो दोहरी कसौटी के बारे में बच्चों हम अगली वीडियो में बात करेंगे और पर्टिकुलरली ये जो वीडियो फोकस है ये है हिक्स और कालडोर की कसौटी के बारे में। तो बच्चों कुछ बेसिक आपको बातें बता देता हूं। देखिए इससे पहले वाले वीडियो में हमने जो पेरेटो है, पेरेटो ने किस तरीके से अपने वेलफेयर को समझाया, यानी कि उनकी जो आप कह सकते हो कल्याण की कसौटी क्या है उसके बारे में हमने बात की। तो एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ उनकी कल्याण की कसौटी क्या है। देखिए यहाँ पे मैं आपको ये बता देता हूँ, जैसे मान लीजिए ए है, तो उनका ये मानना था कि ए से अगर बी का चलन होता है तो वो कल्याण कहलाएगा। अगर ए से सी पे चलते हैं तो भी इसको हम डी बोल देते हैं, ठीक है। अगर आप ए पे चलते हो तो भी कल्याण कहलाएगा, अगर आप बी पे चलते हो तो भी कल्याण कहलाएगा, और अगर आप सी पे जाते हो तो भी कल्याण कहलाएगा, ठीक है। लेकिन जो पेरेटो हैं वो ये इस बात को उन्होंने अपने पूरे के पूरे एनालिसिस में कंसीडर नहीं किया कि अगर कोई पॉइंट इस लाइन के बाहर जाता है, जैसे मान लीजिए ये ई है, तो क्या ये ई, इस ई को क्या आप कल्याण कहोगे, इसको कंसीडर नहीं किया है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए एक नई सिद्धांत की आवश्यकता महसूस हुई, यानी कि हम कह सकते हैं कि पेरेटो का जो कल्याण कसौटी है वो मिश्रित अवस्था में लागू नहीं होता। मिश्रित अवस्था का मतलब है कुछ लोगों को लाभ और कुछ लोगों को हानि हो, जिसको क्या आप अस्पष्ट अवस्था भी बोल सकते हो, उसमें लागू नहीं होता। क्योंकि पेरेटो का जो विचार है वो तो सिंपल ये कहता है कि आर्थिक कल्याण, सॉरी गलत बोला, कल्याण उस स्थिति में कहलाएगा जब किसी एक की स्थिति को बिना खराब किए कम से कम किसी एक व्यक्ति की स्थिति को खराब किए बिना कम से कम एक व्यक्ति की स्थिति में सुधार हो जाए, यानी कि बिना किसी की स्थिति को खराब किए कम से कम एक व्यक्ति की स्थिति में सुधार हो जाए, तो उस स्थिति के में हम कल्याण कहेंगे। लेकिन वो इस बात को स्पष्ट नहीं कर पाए, क्योंकि आप वास्तविक जीवन में देखोगे तो कुछ लोगों को फायदा होता है, कुछ लोगों को नुकसान होता है, लेकिन उससे कल्याण में क्या परिवर्तन आएगा इसके बारे में पेरेटो ने नहीं बात की। तो इसीलिए बच्चों दो नए तरीके के सिद्धांत डेवलप हुए।
यानी कि पेरेटो की आलोचना के कारण ही ये दो तरीके के सिद्धांत पैदा हुए, जिसमें से एक है हमारा क्षतिपूर्ति सिद्धांत और दूसरा है सामाजिक कल्याण सिद्धांत। तो देखिए, जैसा कि आप अपने साइड स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि पेरेटो की कल्याण कसौटी मिश्रित या अस्पष्ट स्थिति में लागू नहीं होती, जहां कुछ व्यक्तियों को सुधार होता है, कुछ व्यक्तियों की स्थिति में हानि होती है, जिसके कारण पेरेटो की जो कसौटी है वो बहुत ही सीमित हो जाती है, बहुत ही सीमित दायरे में। इसी दायरे में किया गया परिवर्तन ही विकास कहलाएगा, कल्याण कहलाएगा, बहुत ही सीमित दायरे में लागू होता है। इसी के वजह से एक दो नई विचारधारा पैदा हुई, जिसमें से पहला है क्षतिपूर्ति सिद्धांत जो कि हिक्स, काल्डोर और साइटोवस्की का है, और दूसरा है सामाजिक कल्याण फलन जो कि बर्गसन और सैमुअल्सन का है। तो बच्चों, इस वाली वीडियो में हम आपको हिक्स और काल्डोर के बारे में बात करेंगे। अगली वीडियो में हम आपको साइटोवस्की की दोहरी जो आप कह सकते हो कसौटी है उसके बारे में हम आपको बात करेंगे। यानी कि जो हमारा जो आप कह सकते हो क्षतिपूर्ति सिद्धांत है वो ओवरऑल दो भागों में बट जाता है। तो बच्चों, साइटोवस्की का जो सिद्धांत है वो तो हमारी प्राइवेट वीडियो के रूप में रहेगी, लेकिन आप हमारी ऐप अगर डाउनलोड कर लेते हैं तो वहाँ पे आपको सारी की सारी वीडियो सिस्टमेटिकल तरीके से मिल जाएंगी बच्चों। इसके अलावा आपको पीडीएफ नोट्स, टेस्ट सीरीज, तमाम तरीके की चीज़ें जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ आपको अवेलेबल होगा हमारी ऐप Vishnu economics school पे। तो आप हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। और बच्चों, हम आगे जो बात कर रहे थे वो ये बता रहे थे आप बच्चों को कि किस तरीके से काल्डोर और हिक्स का क्राइटेरिया है, तो उसको मैं आपको समझाऊं उससे पहले कुछ मान्यताएं हैं, उन मान्यताओं को एक बार आप अपने ध्यान से देख लीजिएगा। तो पहली मान्यता ये लिखी हुई है कि प्रत्येक व्यक्ति की जो संतुष्टि है वो दूसरे व्यक्ति की संतुष्टि से स्वतंत्र है। इसके अलावा प्रत्येक व्यक्ति की रुचियां स्थिर मान ली गई हैं। इसके अलावा हमने माना है कि उत्पादन तथा उपभोग पर कोई भी बाहरी प्रभाव नहीं लगता। उपयोगिता का क्रमवाचक विचार है, यानी कि गणनावाचक विचार जो था पीकू हुआ उसको इन्होंने भी आलोचना की, और जो पेरेटो का क्रमवाचक है उसको उन्होंने स्वीकार किया। साथ ही साथ जो अंतर व्यक्तिगत तुलना नहीं की जा सकती है पेरेटो के नियम में, उसको भी इन्होंने आधार बनाया, यानी कि दोनों पेरेटो के आधार स्तंभ वही हैं जो पेरेटो ने लिए थे, लेकिन उन्होंने अपनी जो पेरेटो में एक तरीके का सुधार किया, इसीलिए इसको हम नया कल्याणवादी अर्थशास्त्र भी कहते हैं। और वितरण की समस्या पर यह कहीं भी विचार नहीं करता है। तो बच्चों, अब हम आपको जो हिक्स काल्डोर का क्राइटेरिया है उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे बच्चों। तो सबसे पहले देखिए कसौटी क्या है, पहले कसौटी पे हम बात कर लेते हैं। तो काल्डोर की जो कसौटी है, काल्डोर की जो कसौटी है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं बच्चों पहले। तो काल्डोर की जो कसौटी है वो कहती है कि यदि एक नीति परिवर्तन, यानी कि कोई भी एक परिवर्तन होता है, समाज को ए स्थिति से बी स्थिति में ले जाता है, यानी कि किसी भी परिवर्तन के कारण समाज ए स्थिति से बी स्थिति में आ जाता है तथा बी स्थिति में आ जाता है तथा स्थिति बी को उसी स्थिति में पसंद किया जाएगा यदि लाभ प्राप्तकर्ता इस योग्य हो कि हानि प्राप्तकर्ता की क्षतिपूर्ति कर सके, फिर भी उसकी जो स्थिति है वो अच्छी बने। बच्चों, मैं आपको एक एग्जांपल से समझा देता हूं। मान लीजिए ए स्थिति है, ए स्थिति में जो ए व्यक्ति है वो कमा रहा है, मान लीजिए ए व्यक्ति कमा रहा है 1000 रुपये पर मंथ, ठीक है, मान लीजिए, और बी व्यक्ति जो है वो कमा रहा है मान लीजिए 1000 रुपये पर मंथ। अगर आप ए से बी स्थिति में आ जाते हो और इस स्थिति में जो ए की इनकम है वो बढ़कर हो जाती है मान लीजिए 1500 रुपये, और बी की इनकम जो है वो घटकर हो जाती है मान लीजिए 500 रुपये, ठीक है जी। तो इस स्थिति में अगर बी ए को कंपनसेट कर दे, मान लीजिए 500 रुपये इसको दे दे और ये 500 रुपये इससे ले ले, तो इसके पास भी 1000 रुपये बचे फिर से और इसके पास भी 1000 रुपये बचे, यानी कि इस स्थिति में बी को सुधार नहीं कहा जा सकता। लेकिन मान लीजिए ए की इनकम 800 रुपये ही रहती, ठीक है, मतलब बी स्थिति में, और इसके पास क्योंकि 1500 रुपये हैं तो ये मान लीजिए इसको कंपनसेट कर दे, मान लीजिए इसको ये 200 रुपये दे दे और ये इससे 200 रुपये माइनस कर दे, यानी कि अभी भी इसकी स्थिति 1300 रह गई और अब इसकी स्थिति में 1000 हो गया। अब इसी एग्जाम्पल के समझिए कि इसका मतलब है कि ए इस स्थिति में है परिवर्तन के बाद बी स्थिति में कि वो अपनी में से जो बी को लॉस हुआ है उसे कंपनसेट कर सके, लेकिन उसके बावजूद भी वो अच्छी स्थिति में बना रहे। यानी कि एक नीति परिवर्तन समाज की स्थिति एक से स्थिति बी में ले जाता है और उस स्थिति में बी को तभी अच्छा पसंद किया जाएगा जब लाभ प्राप्त करता, यानी कि जिसको 1500 रुपये मिले हैं, वो इस योग्य हो, किस योग्य हो कि हानि प्राप्तकर्ता की क्षतिपूर्ति कर सके और लेकिन उसके बावजूद भी वो पहले से अच्छी स्थिति में रहे, तो ऐसा परिवर्तन सुधार कहलाएगा। ये बच्चों काल्डोर की कसौटी है। हिक्स ने उसी तरीके की बात अलग तरीके से कही, हिक्स और काल्डोर ने अलग अलग विचार दिए, लेकिन उनमें इतनी सिमिलरिटी है, इतनी ज़्यादा समानता है कि उसको हम कालडोर हिक्स क्षतिपूर्ति सिद्धांत कहा गया है। तो उन्होंने भी कहा कि यदि एक परिवर्तन के कारण व्यक्ति ए इतनी अच्छी स्थिति में आ जाता है कि वह दूसरे व्यक्ति की क्षतिपूर्ति कर सके और फिर भी ए के पास कुछ बच जाए, तो इस तरीके का परिवर्तन सुधार कहलाएगा। यानी कि बात वही है कि ए इतनी अच्छी स्थिति में आ गया है कि वह बी को कंपनसेट कर सके, लेकिन उसके बाद भी अच्छी स्थिति में रहे, उसके पास कुछ बच जाए, तो इस स्थिति का परिवर्तन बच्चों सुधार है। तो देखिए दो डायग्राम के माध्यम से हम आपको बच्चों को समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए ये हमने सबसे पहले सैमुअल्सन का, इसे बोलते हो आप, इसको बोलते हो उपयोगिता संभावना वक्र, उपयोगिता संभावना वक्र, ठीक है, इसका नाम है, जिसमें ओ एक्स एक्सिस पे हम दिखाते हैं ए की उपयोगिता और बी पे दिखाते हैं हम, यहाँ पे वाई पे दिखा देते हैं बी की उपयोगिता। मैं ये मिटा देता हूँ आप बच्चों के लिए, थोड़ा साफ सा नजर आएगा, ठीक है। बी की उपयोगिता, ओके बच्चों, तो देखिए ये हमारा है ए की उपयोगिता, ये हो गई हमारी बी की उपयोगिता। अब अगर हम देखिए डी से ए पे जाते हैं, अगर हम डी से ए पे जाते हैं तो ये पेरेटो जो है कंडीशन है कल्याण की, उसको फुलफिल कर रहा है, क्योंकि इस स्थिति में ए में सुधार हुआ है लेकिन बी में कोई कमी नहीं हुई। बी पे चले जाते हैं यानी कि इस पॉइंट पे आ जाते हैं तो बी की उपयोगिता में वृद्धि हुई है, ए की उपयोगिता में कोई कमी नहीं हुई। और बी से सी पे चले जाते हैं, डी से सी पे, तो भी दोनों की उपयोगिता में वृद्धि हुई। यानी कि ये जो है ना, ये वाले यहाँ से लेके यहाँ तक के, ये पेरेटो कल्याण की कसौटी को पूरा करते हैं, पेरेटो कल्याण की कसौटी को पूरा करते हैं। ठीक है जी, ये पॉइंट पूरा कर रहे हैं। लेकिन ई में क्या हो रहा है, देखिए अगर आप डी से ई पर आते हो, मैं आपको बता देता हूं, रेड वाले से बता देता हूं, तो इस स्थिति में आप देखोगे पहले ए की उपयोगिता ये मिल रही है डी से, और इसमें इतनी उपयोगिता मिल रही है। ठीक है जी, ये हमारा मान लीजिए A1 utility मिल रही है डी पॉइंट पे, और यहाँ पे B1 मिल रही है। अब अगर आप इस पे आ जाते हो तो देखिए कितनी उपयोगिता बढ़ी है ए की, यानी कि ए की उपयोगिता में ज़्यादा वृद्धि हुई लेकिन बी की उपयोगिता में कमी हुई, यानी कि कमी देखिए थोड़ी सी हुई है लेकिन वृद्धि बहुत ज़्यादा हुई है। यानी इस स्थिति में ए इस कंडीशन में है कि वह कंपनसेट कर सके, किसको कंपनसेट कर सके, बी को कंपनसेट कर सके, लेकिन फिर भी इस तरीके का कंपनसेशन वो वास्तविक में नहीं करेगा, उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो बच्चों ये हमने पहला डायग्राम आपको बनाया जिसमें हमने आपको ये समझाने की कोशिश की है कि डी से ई का जो चलन है उसको कंसीडर जो हिक्स है, सॉरी वो तो करेंगे लेकिन जो पेरेटो है वो नहीं करता। तो बच्चों मैं अब आपको हिक्स का कंपनसेशन क्राइटेरिया बना के दिखा देता हूँ कि किस तरीके से उन्होंने कंपनसेशन क्राइटेरिया बनाया। देखिए ये हमारा एक चेंज है, ठीक है, जिस पे हम मान लीजिए यही वो पॉइंट है जिसकी हम बात कर रहे हैं बच्चों। मान लीजिए डी है, ठीक है जी, ये हमारा है, आप कह सकते हो बी, उसी तरीके से ये हमारा है ए और ये है हमारा सी, और यहाँ पर हमारा है डी। मान लीजिए हम आपको ऐसे करके एक कर्व ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है, ये हमने ड्रॉ कर दिया है, तो ये हमारा डेफिनेटली एक ऊंचा पीपीसी है। तो अब आप देखिए, जैसे आपको ये समझाने की कोशिश ये की जा रही है, उनका ये कहना था कि क्योंकि डी से बी पे चलन एक तरीके से आप कह सकते हो सुधार है। मान लीजिए ये हमने एक उपयोगिता कर बना लिया जिसको हम बोल देते हैं ए या LM बोल देते हैं, LM, और इसको बोल देते हैं L1 M1। ठीक है, तो आप देखिए ध्यान से कि अगर हम बात करते हैं ए डी से अगर हम सी पे चलते हैं तो ये सुधार है, डेफिनेटली एक सुधार है। और अगर हम सी और डी जो हैं वो एक ही पीपीसी पर हैं जो कि बराबर हैं, तो डेफिनेटली ये कहना चाह रहा है, सॉरी ये हमारा हम इसको ई बोल रहे हैं, तो जो हमारा सी और ई है वो बराबर है, इसीलिए अगर हम डी से ई पे चलते हैं तो भी ये सुधार माना जाएगा। ये किसका मानना था? ये हिक्स और काल्डोर का मानना था, क्योंकि इस स्थिति में देखिए गेन जो हुआ है वो ज्यादा हुआ है ए को, जबकि लॉस जो हुआ है वो कम है। तो इस स्थिति में क्योंकि आप ऊंचे इंडिफरेंस कर्व पे पहुंच गए, देखिए डी से अगर आप सी पे जाते हो तो पेरेटो भी इसे सुधार मानते हैं, हिक्स भी सुधार मानते हैं, लेकिन डी से ई का जो कंसिडरेशन है वो पेरेटो ने नहीं किया, हिक्स और काल्डोर ने किया। तो उनके हिसाब से क्योंकि अगर आप डी से सी पर जाते हो तो ये सुधार है, और सी और डी, सी और ई एक ही साथ बराबर बराबर है। इसी तरीके से सी से ई पर जाना भी सुधार होगा, और इसको पाने के लिए आपको आय का पुनर्वितरण करना पड़ेगा। यानी कि यहां पर उन्होंने क्या किया, पुनर्वितरण की बात की, संसाधनों का पुनर्वितरण, संसाधनों का पुनर्वितरण की बात की, यानी कि संसाधनों का पुनर्वितरण करके आप ई को प्राप्त कर सकते हो। और उनके क्राइटेरिया के हिसाब से ई जो है वो एक तरीके का सुधार है, यानी कि ई की स्थिति में, ई इस स्थिति में है कि जो ए को फायदा हुआ है वो बी को नुकसान की भरपाई कर सके, इसीलिए डी से ई का जो चलन है वो अकॉर्डिंग टू काल्डोर और हिक्स के हिसाब से एक सुधार है। लेकिन बच्चों आपको ये याद रखना है, देखिए मैं यहां पे लिख देता हूं कि डी से ई का चलन एक सुधार है। मूल रूप से सुधार क्यों है? क्योंकि हम जानते हैं कि डी से सी पे जाना या डी से ए पे जाना या डी से बी पे जाना एक सुधार है, ठीक है जी। और जो सी है वो बराबर है ए के, बराबर है बी के, बराबर है ई के, इसीलिए डी से ई पर चलन भी सुधार होगा। यानी कि इस स्थिति में जो ए है, देखिए अगर मान लीजिए सरकार जो है वो रोड को तोड़ देती, मतलब लोगों के घरों को तोड़कर मान लीजिए रोड बनाती है, जैसे मैंने आपको बता देता हूं, मैंने पिछली वीडियो में बनाया था कि दिल्ली में जिस जगह से एक रोड बनाया गया जो मेरठ से दिल्ली को जोड़ता है, बहुत बड़ा हाईवे बनाया गया है 5 लेन या 7 लाइन का। तो 7 लाइनों का हाईवे बनाने के लिए सरकार ने क्या किया, बहुत सारे मकानों को तोड़ दिया, यानी कि मकान टूटे 100 लोगों के, लेकिन फायदा उठाने वाले होंगे 1 करोड़ लोग। तभी तो उसको आप, तभी तो, क्योंकि अगर आप इस कंडीशन की बात करो तो पेरेटो ने तो इसको कंसिडर ही नहीं किया कि कुछ लोगों के मकान टूट के कुछ लोगों के रोड बन रहा है, लेकिन अकॉर्डिंग टू काल्डोर और हिक्स इस तरीके का जो परिवर्तन है वो सुधार माना जाएगा।
तो बच्चों इस वीडियो में मैं इतना ही बता रहा हूं। यहाँ पे मैं वीडियो खत्म करूं उससे पहले ये बता देता हूं कि कालडोर हिक्स की कसौटी जो है वो ये नहीं कहती कि वास्तव में क्षतिपूर्ति की जाए। मतलब वास्तव में अगर आप क्षतिपूर्ति करोगे तो एक नई समस्या पैदा हो जाएगी जिसको क्या बोलते हो, आय की वितरण की समस्या, या आप कह सकते हो ये तो वितरण की समस्या हो गई और इसमें आपको जो अंतर व्यक्तिगत तुलना है वो करनी पड़ेगी। लेकिन यहां पर ये केवल विचार दिया गया है कि क्षतिपूर्ति कर सके, वास्तव में तो वो क्षतिपूर्ति नहीं करेगा। तो बच्चों ये है पूरा का पूरा क्राइटेरिया। लेकिन इस क्राइटेरिया की भी आलोचना जो है की गई और एक नई थ्योरी बनाई गई जिसको कि हम साइटोवस्की क्राइटेरिया भी कहते हैं, साइटो कसौटी भी कहते हैं, साइटोवस्की की दोहरी कसौटी भी कहते हैं। उसके बारे में बच्चों हम अगली वीडियो में डिटेल करेंगे। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी हो तो हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, vishnu ECONOMICS SCHOOL, और वहीं पर आपको हमारी सारी की सारी वीडियो सिस्टमेटिकल तरीके से मिलेंगी। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you.